120 डेज कंप्लीट टारगेट में आप लोगों का स्वागत है। हम लोग क्या कर रहे थे, percentage टॉपिक कर रहे थे। percentage टॉपिक का ये है डे नंबर सिक्स। ये percentage टॉपिक का लास्ट क्लास है। इसके बाद हमारा percentage टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। तो देर नहीं करते हुए हम स्टार्ट करेंगे, क्योंकि जो भी लोग CGL, CPO, CHSL, MTS 2024 exam के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, टारगेट बना के रखें, तो उनके लिए सीरीज बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे आते हैं। वन टू फिफ्टीन तक लास्ट क्लास में हुआ था। देखिए क्या दिया गया question. Three person A B C donate ten percent, seven percent and nine percent respectively of the monthly salary to a charitable trust. यानी तीन पर्सन ए बी सी जिनका अपना अपना डोनेशन है दस परसेंट, सात परसेंट और नाइन परसेंट अपनी सैलरी का क्या करते हैं, चैरिटेबल ट्रस्ट में डोनेट करते हैं। Monthly salary of A and B are equal. Monthly salary A और बी का क्या है, इक्वल है। The difference between the donation of A and B is nine hundred rupees. If the total donation of A and B six hundred more than the C, then what is the monthly salary of C? सबसे पहले आ जाओ, A B C के बारे में इंफॉर्मेशन है, A B and C के बारे में क्या कहा गया है कि इसका मंथली सैलरी A और B का इक्वल है। अगर ये X होगा तो यहाँ भी इसकी मंथली सैलरी भी X होगी। आगे बात करते हैं, क्वेश्चन में कहा गया इसका डोनेशन, इसका डोनेशन क्या है, दस परसेंट अपनी सैलरी का, तो X का दस परसेंट इसकी डोनेशन है। इसका भी डोनेशन अपनी सैलरी का सात परसेंट है, तो X का सात परसेंट, और इसका डोनेशन दिया गया है नाइन परसेंट, वो हम बाद में कर लेंगे। अब देखो ध्यान से, इनके डोनेशन के बीच का डिफरेंस कितना है क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग, ए और बी के नौ सौ, तो इनके बीच का डिफरेंस माइनस हो जाएगा, x कॉमन कर लो, यानी दस परसेंट माइनस सात परसेंट इज इक्वल टू कितना हो गया नाइन हंड्रेड, यानी x इंटू थ्री परसेंट हुआ, यानी three by hundred is equal to nine hundred. तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहां से थ्री टाइम्स में, यानी थर्टी थाउजेंड, यानी x की वैल्यू कितनी आ गई थर्टी थाउजेंड, यानी थर्टी के, के मतलब थाउजेंड, ठीक है। शॉर्ट फॉर्म में लिखने के लिए हम k is equal to क्या बोलते हैं, वन थाउजेंड होता है, ठीक है। चलिए अब हमारे पास क्या दिया गया और कुछ इंफॉर्मेशन दिया गया होगा, हाँ तो पहले इनका इनका डोनेशन तो निकाल लें। देखो ध्यान से, ये है तीस हजार का दस परसेंट डोनेशन, तो तीस हजार का दस परसेंट कितना होगा, तीन हजार। इसकी भी क्योंकि ये जितना है उतना ही ये है, तो x की वैल्यू आ गई तीस हजार का सात परसेंट, तीस हजार का सात परसेंट यानी इक्कीस सौ डोनेशन इसका हुआ। डोनेशन ए और बी मिलाकर के डोनेशन है कितना, तो देखो ध्यान से, तीन हजार प्लस दो पांच हजार यानी इक्यावन सौ है। तो सी का डोनेशन मिल जाएगा कैसे, देखो ध्यान से, कंडीशन दिया गया है कि ए और बी का डोनेशन जो है सी के डोनेशन से 600 ज्यादा है। अगर सी के डोनेशन से ए और बी का 600 ज्यादा है, यानी सी जो है ए और बी के डोनेशन से 600 कम है, तो इक्यावन सौ माइनस छह सौ यानी पैंतालीस सौ है। सी का डोनेशन पता चल गया। अगर सी का डोनेशन पता चल गया तो हमें ए का सैलरी निकल जाएगा। सी की सैलरी मान लेता हूं वाई है, उसका सैलरी पे कितने परसेंट का डोनेशन है, नौ परसेंट का डोनेशन है, यानी नाइन बाई हंड्रेड। और उसके सी की सैलरी का डोनेशन, सी का डोनेशन है कितना, पैंतालीस सौ। तो सी की सैलरी मिल जाएगी, क्योंकि सी की सैलरी हमने वाई मान रखा था, तो नौ से फाइव टाइम्स में, यानी वाई की वैल्यू कितनी आ गई, पाँच सौ इंटू हंड्रेड यानी पचास पे तीन जीरो, यानी पचास हजार सैलरी आ गई सी की। देखो अच्छे लेवल का क्वेश्चन था, आसानी से हमने कर लिया। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो क्या दिया गया है कि लकी जो है स्पेंड कर रहा है एट्टी फाइव परसेंट अपनी इनकम का खर्च कर रहा है। If her expenditure increase by X percent, saving increase by साठ percent, income increase by twenty six percent, then what is the value of X. अगर लकी जो है एट्टी फाइव परसेंट खर्च करेगा तो बचाएगा कितना, हंड्रेड माइनस एट्टी फाइव यानी पंद्रह परसेंट। एक्सपेंडिचर और सेविंग का रेशियो मिल जाएगा, अगर रेशियो कैंसिल करोगे पाँच से तो सत्रह, पाँच से तीन। अब क्या कहा गया है, एक्सपेंडिचर एक्स परसेंट से इंक्रीज हो रहा है, ये एक्स परसेंट से इंक्रीज हो रहा है, सेविंग जो है साठ परसेंट से इंक्रीज हो रहा है, और ओवरऑल इनकम जो है ट्वेंटी सिक्स परसेंट से इंक्रीज हो रहा है। तो इनकम से ही मिलकर एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग मिलकर के क्या बनता है, इनकम, क्योंकि इनकम क्या होता है, एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग। तो अगर हम वेटेड एवरेज लगाएंगे तो ओवरऑल इनकम का रिजल्ट आएगा। मल्टीप्लाई कर लो सेवनटीन एक्स प्लस मल्टीप्लाई कर लो वन एट्टी ओवर इन, इन दोनों का सम ट्वेंटी इज इक्वल टू कितना परसेंट इनकम इंक्रीज हुआ है, ट्वेंटी सिक्स परसेंट। चलो ध्यान से देखो, तो मैं ऐसा कर लूं सेवनटीन एक्स इज इक्वल टू इसको मल्टीप्लाई करूंगा, छब्बीस दूनी होता है बावन यानी पाँच सौ बीस, और ये इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा माइनस एक सौ अस्सी, यानी seventeen x is equal to कितना हो गया, तो चालीस इधर हुआ और ये कितना हो गया इतना, तो x की वैल्यू कितनी आ गई सत्रह से टू टाइम्स में यानी ट्वेंटी, यानी x क्या था ट्वेंटी, इन किस में था percentage में सभी कुछ चल रहा है तो ट्वेंटी परसेंट होगा।
चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में क्या दिया गया ध्यान से देखिएगा। नेक्स्ट में दिया गया है कि total number of students in school कितने हैं, इतना। Out of 35% students are girls and rest are boys. 35% girls जो हैं, देखो गर्ल्स मैं यहाँ पे बॉयज और गर्ल्स के बारे में लिखता हूँ। 35% क्या है, गर्ल्स है, तो बॉयज कितने होंगे, 100 माइनस 35 यानी 60%। रेशियो कितना आ गया, अगर लोगे तो ये 5 से तो 13, 5 से 7, रेशियो 13:7। अब क्वेश्चन में आ जाओ, 80% of the boys and 90% of the girls pass in the annual examination, pass होते हैं। अब क्वेश्चन में क्या कहता है, percentage of students who failed, हमें फेल्ड चाहिए, तो फेल कितने स्टूडेंट्स होते हैं, तो ध्यान से देखो, अगर 80% बॉयज पास होते हैं तो 20% बॉयज क्या होंगे, फेल होंगे। 90% गर्ल्स पास हो रही हैं तो 10% गर्ल्स फेल होंगी। तो ओवरऑल हमें फेल चाहिए स्टूडेंट्स का, वेटेड एवरेज लगा लो। सिर्फ हम क्या करेंगे, नंबर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, percentage तो लास्ट में हम लगा देंगे। तो मल्टीप्लाई करो 260 प्लस मल्टीप्लाई करो 70 डिवाइडेड बाई इन दोनों का सम 20, यानी कितना हो गया 330 ओवर 20 कैंसिल, यानी कितना हो गया 16.5, यानी 16 दूनी 32 होता है ना, तो इतना परसेंट आएगा। आई होप समझ में आ गया होगा हम क्या कॉन्सेप्ट लगा रहे हैं, वेटेड एवरेज का। ये कॉन्सेप्ट क्या कहता है, क्योंकि देखो स्टूडेंट्स से बॉयज और गर्ल्स दोनों मिलाकर के स्टूडेंट्स कहलाएंगे, तो दोनों पे जो भी हम वेटेड एवरेज लगाएंगे ओवरऑल रिजल्ट हमें मिल जाएगा स्टूडेंट्स का। चलिए next, Avinash has 20% less than coins of different country than Gaurav has, यानी जो गौरव के पास होगा अविनाश का उससे 20% लेस कॉइन होगा। एक है अविनाश और एक है गौरव। 20% होता है 1 बाई, यहाँ पे लिख देता हूँ, 20% होता है 1 बाई फाइव लेस, मतलब किससे कंपेयर किया जा रहा है, गौरव से, तो यानी गौरव अगर 5 यूनिट है तो अविनाश का एक कम यानी 4 है। आगे बढ़ते हैं, क्या कहा जा रहा है, Gaurav has 40% more coins than Chetan has. Gaurav के पास चेतन से क्या कहा गया है, 40% मोर है। 40% होता है टू बाई फाइव मोर मतलब प्लस। अगर चेतन के पास 5 है तो गौरव के पास उसके साथ 2 ज्यादा है, ये हो गया। कंबाइंड रेशियो निकाल लें, देखो कंबाइंड रेशियो कैसे निकालोगे, गौरव यहाँ भी है गौरव यहाँ भी है, सेम बनाने के लिए यहाँ पे 7 से मल्टीप्लाई और यहाँ पे 5 से मल्टीप्लाई, तो हमें ये मिल गया।
अभिनव, गौरव और चेतन के बारे में मिल जाएगा रेशियो। मल्टीप्लाई करोगे अट्ठाईस is to thirty five is to twenty five, ये हमें रेशियो मिल गया। अब जो क्वेश्चन कहा जाए उसको हम निकाल लेते हैं। By what percent number of coins which Chetan has less than the number of coins than Avinash. Chetan Avinash से कितना कम है, तो, तो कितना कम है यहाँ से तीन कम है। किससे कंपेयर किया जा रहा है, अविनाश से, यानी बाई ट्वेंटी एट percentage में करना है, हंड्रेड से मल्टीप्लाई, तो ये percentage में आ जाएगा। चार से सात, चार से पच्चीस, यानी सेवेंटी फाइव बाई सेवन। अब देखो ध्यान से, सात से तो दस टाइम्स में चला जाएगा, टेन पॉइंट समथिंग होगा, ट्वेल्व नहीं हो सकता। अब दस पचास पचास सात सात उनचास, यानी टेन पॉइंट सेवन समथिंग होगा, एक ही ऑप्शन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहा गया है, बाई मिस्टेक द रेसिप्रोकल। हाँ पहले देखो ध्यान से, इस क्वेश्चन को पहले खुद से बनाना, उसके बाद मैं आपको सॉल्यूशन बताता हूं, देखना। By mistake the reciprocal of a positive number, positive fraction got type in place of itself, thereby its value got reduced by इतना percent. What was the value of fraction क्या होगा। देखो पहले मैं दो तरीके से इसको बताऊंगा, एक होगा लॉजिकल अप्रोच और दूसरा होगा ऑप्शन अप्रोच। दोनों बेस्ट है अपने आप में। देखो ध्यान से, पहले हम लॉजिकल अप्रोच बताता हूं मैं आपको। रेसी कोई एक फ्रैक्शन है, मान लेता हूं x एक फ्रैक्शन है, यानी x बाई वन। इसको हम गलती, इसको हम बाई मिस्टेक हम टाइप क्या कर दिए, इसका रेसिप्रोकल यानी वन बाई एक्स। तो ऐसा करने से जो वैल्यू है रिड्यूस हो गई इतना परसेंट। तो पहले ये तो निकाल दें, ये राइट था, हमने रॉन्ग टाइप ये कर दिया। पहले रे, रेशियो तो निकालूं, तो कितना हो गया x square is to one. अब हमें सही करना है तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस लेंगे, यानी x square minus one. Overall किससे हम करते हैं, राइट वाले से, एक्स स्क्वायर percentage में करना है इंटू हंड्रेड, और ये वैल्यू रिड्यूस वाली वैल्यू है कितनी, एक सौ पचहत्तर अपॉन कितना है चार। सोल्व कर लो, पच्चीस से चार टाइम्स में, पच्चीस से सात टाइम्स में, चार इंटू चार सोलह, सोलह से मल्टीप्लाई यहां पे करोगे तो sixteen x square minus sixteen is equal to, यहां पे ये जाएगा मल्टीप्लाई तो सेवन एक्स स्क्वायर, इधर आओगे तो सोलह माइनस सात नाइन एक्स स्क्वायर।
Nine x square is equal to sixteen, तो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, sixteen by x square, sixteen by nine, x की वैल्यू फोर बाई थ्री। हमारा आ गया आंसर फोर बाई थ्री। ये था हमारा लॉजिकल अप्रोच। अब आते हैं ऑप्शन अप्रोच, इसको नोट डाउन कर सकते हो, मैं हटा देता हूं। अब आते हैं ऑप्शन कैसे चेक करें। देखो ऑप्शन पहला उठाते हैं, अगर फ्रैक्शन वन बाई टू होगा तो इसका reciprocal two by one, ratio low cross multiply, यानी वन इज टू फोर। कितना चेंजेज हुआ, डिफरेंस तीन का, किससे, राइट वाले से, बाई वन, percentage में करना है हंड्रेड, यानी तीन सौ परसेंट से रिड्यूस होना चाहिए, लेकिन क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग तो वो एक सौ पचहत्तर बाई फोर, यानी पहला ऑप्शन गलत। ऑप्शन सेकंड उठाओ, सेकंड उठाओगे तो फोर बाई थ्री है, इसका reciprocal three by four, ratio निकाल लो तो कितना हो गया सिक्सटीन इज टू नाइन। कितने का चेंजेज आया, यहां से यहां तक सेवन का डिफरेंस, हमेशा राइट वाले से लेते हैं, बाई सिक्सटीन, percentage में करना है हंड्रेड से मल्टीप्लाई, चार चार से पच्चीस, पच्चीस साते एक सौ पचहत्तर बाई फोर, क्योंकि हम percentage में करने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई किए, यानी इतना परसेंट से रिड्यूस हो रहा है। देखो क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग मैच कर रहा है तो यही आंसर होगा, आगे चेक करने की हमें जरूरत नहीं थी। तो best approach option elimination, logical approach आना चाहिए, दोनों अपने जगह पे बेस्ट हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो क्या दिया गया है। When the price of an item reduced by 20%, its sale increase by X percent. Thereby there is an increase of 25% receipt of revenue. Find the value of X. Revenue, revenue कैसे जनरेट होगी, उस आइटम्स की प्राइस और कितना सेल हुआ। हमें सेल में इंक्रीमेंट चाहिए तो सेल क्या होगा, रेवेन्यू अपॉन प्राइस। इसको भी दो तरीके से बता रहा हूं, पहले कॉन्सेप्चुअल मेथड, तो बताओ रेवेन्यू के बारे में पहले पता होगा, उसके बाद प्राइस, फिर हम डिवाइड कर देंगे तो सेल मिल जाएगा हमें। रेवेन्यू कितना से इंक्रीज हो रहा है, पच्चीस परसेंट से, पच्चीस परसेंट होता है वन बाई फोर, इंक्रीज मतलब प्लस, यानी चार से कितना हो गया एक पांच। आगे प्राइस रिड्यूस हो रहा है, कम हो रहा है बीस परसेंट से, बीस परसेंट होता है वन बाई फाइव, रिड्यूस मतलब माइनस, यानी पांच से एक कम यानी चार। अब हमें सेल निकालना है, सेल तो, तो क्या करते हो, रेवेन्यू को प्राइस से डिवाइड करते हो, प्राइस से डिवाइड करते हो, तो डिवाइड करोगे तो four by five is to five by four, ratio ले लो तो sixteen is to twenty five. Sale कितना से इंक्रीजमेंट करना पड़ा, प्लस नाइन से, आउट ऑफ किससे, सिक्सटीन, percentage में करना है हंड्रेड से मल्टीप्लाई, फोर फोर जा फोर से पच्चीस टाइम्स में, पच्चीस नावा कितना हो गया दो सौ पच्चीस बाई फोर, चार से चार पाँच बीस, चार छः के चौबीस, चार दूनी आठ, चार पाँच बीस, यानी इतना परसेंट आ गया। ये था हमारा कॉन्सेप्चुअल मेथड। इसका शॉर्ट अप्रोच बता रहा हूं, देखो ध्यान से, शॉर्ट अप्रोच कैसे करोगे।
सेल क्या होता है? रेवेन्यू अपॉन प्राइस। ध्यान से देखो, पहले मान लो अपने आप हंड्रेड है कोई चीज, यहां पे हमेशा देखना प्राइस लिखोगे और यहां पे क्या लिखोगे, उसके अपोजिट जो भी रहे। तो प्राइस कितना से रिड्यूस हो रहा है? बीस परसेंट से, तो हंड्रेड माइनस बीस यानी अस्सी प्राइस, ठीक है। और जो क्या है रेवेन्यू कितना से इंक्रीज हो रहा है? पच्चीस परसेंट, तो हंड्रेड प्लस पच्चीस यानी एक सौ पच्चीस। ये क्या आ जाएगा? सेल का रेशियो। कैंसिल करना चाहो तो कैंसिल कर सकते हो, पांच से करोगे तो सोलह, पांच से करोगे तो पच्चीस। बताओ कितना का इंक्रीमेंट हुआ? नाइन का इंक्रीमेंट आउट ऑफ किससे? सोलह से, percentage में करने पे हंड्रेड, यही रिजल्ट आया था, तो आ जाएगा हमारा आंसर। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में क्या दिया गया है? If a sum of if a sum of forty percent of a number and thirty percent of the same number is seventy, forty percent number और thirty percent same number, number same है तो क्या डायरेक्टली हम ऐड कर सकते हैं? Forty plus thirty seventy percent, seventy percent की वैल्यू दे रखी है क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग, सेवेंटी नंबर बताना है, नंबर अपने आप में हंड्रेड परसेंट होगा। अगर सेवेंटी परसेंट की वैल्यू सेवेंटी तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू हंड्रेड, एक परसेंट की वैल्यू एक तो हंड्रेड परसेंट की value hundred. Next, A save thirty five percent of his income, if his income increase by इतना परसेंट, एक्सपेंडिचर इंक्रीज बाई इतना, what percent saving increase और डिक्रीज। अगर देखो ध्यान से, सेविंग है पैंतीस परसेंट तो खर्चा एक्सपेंडिचर होगा सिक्सटी फाइव परसेंट, क्योंकि टोटल मिलाकर के इनकम क्या होता है? इनकम होता है एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग। तो रेशियो निकालोगे, कैंसिल कर लो, पाँच से थर्टीन, पाँच से सात। अब जो क्वेश्चन में कहा जाए वो करते हैं। देखो ध्यान से, एक्सपेंडिचर इंक्रीज हो रहा है बीस से, सेविंग क्या कहा गया है? सेविंग बताना है, सेविंग मान लेता हूं एक्स परसेंट से इंक्रीज या डिक्रीज जो भी आएगा, और ओवरऑल क्या हो रहा है, इनकम इंक्रीज हो रहा है ये, तो इस पे वेटेड एवरेज लगाएंगे तो इनकम मिल जाएगा। मल्टीप्लाई करो 260 प्लस सेवन एक्स ओवर इन दोनों का सम यानी 20 इज इक्वल टू कितना हो गया 20.1। अब देखो मल्टीप्लाई करना भी आसान है, कैसे, इस 260 को उधर ले जाएंगे तो माइनस होगा, पहले सेवन एक्स लिख देता हूं, इसको मल्टीप्लाई करना है, पॉइंट से एक जीरो वाला हट जाएगा, 201 माइनस 201 इंटू टू यानी 402, माइनस ये इधर जाएगा तो 260, seven x is equal to ये कितना हो गया दो चार और ये बचा तीन में से 142, तो x की वैल्यू एक सौ बयालीस बाई सात, सेवन से टू टाइम्स में दो नहीं जाएगा जीरो, सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह साठ बचा, सात सतवाठे छप्पन यानी ट्वेंटी पॉइंट टू एट यानी ट्वेंटी पॉइंट थ्री अप्रोक्सीमेट लिख सकता हूं। ऑप्शन नंबर बी आ गया आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया है। The income of A is 80% of income of B, expenditure of A is 60% expenditure of B, if income of, आप देखो यहां तक पहले आते हैं। एक है इनकम, दूस एक है इनकम का रेशियो, दूसरा है उसके एक्सपेंडिचर का रेशियो, और ए और बी के बारे में दिया गया है इंफॉर्मेशन। 80% होता है फोर बाई फाइव, अगर बी पांच है तो ए कितना होगा चार, 80% है। 60% होता है थ्री बाई फाइव, अगर ये पांच है तो ये कितना है थ्री। क्योंकि दो रेशियो आ गया इसलिए वेरिएबल हम अलग अलग मान ले कि ये फोर एक्स है और फाइव एक्स है इनकम का रेशियो, और ये थ्री वाई है और ये फाइव वाई है एक्सपेंडिचर का रेशियो। एक चीज आप जानते क्या हो कि इनकम इज इक्वल टू होता है एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग, तो सेविंग क्या होगा इनकम माइनस एक्सपेंडिचर, यानी सेविंग निकालना है तो इनकम में से एक्सपेंडिचर को माइनस कर दोगे तो आ जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं, कंडीशन एक दिया गया है, कंडीशन क्या दिया गया है ध्यान से देखो। Income of A is equal to 90% of B expenditure, B expenditure. A का इनकम कौन सा है ये वाला four x is equal to है 90% यानी नाइन बाई टेन ऑफ बी के एक्सपेंडिचर के बराबर। बी का एक्सपेंडिचर है कितना फाइव वाई, फाइव से टू टाइम्स में यानी eight x is equal to nine y, यानी क्या हो गया एक्स बाई वाई कितना हो गया नाइन बाई एट, यानी एक्स के जगह पे हमें रखना है नाइन और वाई के जगह पे रखना है एट। एक्स के जगह पे नाइन रखूंगा तो देखो ध्यान से थर्टी सिक्स हो गया, एक्स के जगह पे नाइन रखूंगा यानी फोर्टी फाइव, वाई के जगह पे एट रखूंगा तो ट्वेंटी फोर, वाई के जगह पे एट रखूंगा तो यानी चालीस। अब इनकम में से एक्सपेंडिचर माइनस कर दोगे सेविंग आ जाएगा, थर्टी सिक्स माइनस ट्वेंटी फोर यानी ट्वेल्व, फोर्टी फाइव माइनस चालीस यानी कि पांच, ये रेशियो आ गया। अब क्वेश्चन कहा गया by what percent saving A more than B के सेविंग से, बी के सेविंग से ए का सेविंग कितना ज्यादा है सात ज्यादा है, सेविंग ज्यादा है किससे कंपेयर किया जाता है आप बी के सेविंग से, percentage में करना है हंड्रेड से मल्टीप्लाई, पांच से ट्वेंटी यानी कितना हो गया एक सौ चालीस परसेंट आ गया। कौन सा ऑप्शन नंबर बी। तो जितने भी क्वेश्चन है वो अच्छे लेवल के क्वेश्चन है और आपको मजा भी आएगा अगर आपने कॉन्सेप्चुअली लर्निंग लिया है तो। चलिए नेक्स्ट।
अब देखो ये सारे मेंस, ये मेंस में आया हुआ क्वेश्चन था, ये भी मेंस में आया हुआ क्वेश्चन है। The monthly expenses of a person is इतना percent more than the monthly saving, यानी मंथली खर्चा जो है इतना परसेंट ज्यादा है उसके मंथली सेविंग से। अब देखो ध्यान से, कॉमन सेंस लगाओ, इसकी percentage वैल्यू होती कितनी है, टू बाई थ्री, मोर मतलब प्लस, यानी एक्सपेंडिचर और सेविंग का रेशियो मिल जाएगा। सेविंग अगर तीन यूनिट है तो एक्सपेंडिचर उससे दो ज्यादा है, यानी कि पांच है। ठीक है, हमारा मिल गया। अब आगे बढ़ते हैं, तो इनकम क्या हो जाएगा, इनकम हो जाएगा एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग, यानी पांच और तीन आठ। आगे बढ़ते हैं, if her monthly income increase by चौवालीस परसेंट, मंथली एक्सपेंसेस साठ percent, there is a increment of इतना इन मंथली सेविंग, सेविंग में इंक्रीमेंट कितना हो रहा है इतना, what is the initial expenditure. अब देखो ध्यान से, क्योंकि हमें डाटा को आसान बनाना है तो हम कुछ किसी चीज से इसको मल्टीप्लाई कर दें, बस उसका रेशियो भंग नहीं होना चाहिए। तो मैं ऐसे कर लूं कि ये 800 है, ये 500 है और ये 500 है और ये 300 है, ये तो भी रेशियो डबल जीरो हटाएंगे तो यही आएगा। चाहे इसका कोई भी ले लो जिसमें हमें रेशियो चेंज ना हो, क्योंकि रेशियो हमेशा यही रहेगा। इनकम इंक्रीज हो रहा है चौवालीस परसेंट, इसका चौवालीस परसेंट इंक्रीमेंट, चौवालीस परसेंट का मतलब परसेंट से दो जीरो कैंसिल, चौवालीस इंटू आठ मल्टीप्लाई कर दो चौवालीस से, तो कितना हो गया आठ चौके बत्तीस, आठ चौके बत्तीस, बत्तीस और तीन पैंतीस, यानी इनकम में इंक्रीमेंट इतने का हुआ। एक्सपेंडिचर में इंक्रीमेंट साठ परसेंट को रहा, इसका साठ परसेंट, दो जीरो से खत्म, साठ पांच तीन सौ, यानी तीन सौ हो गया। तो सेविंग में इंक्रीमेंट कितना का होगा, इनकम में से एक्सपेंडिचर माइनस कर दोगे तो सेविंग आ जाएगा, तीन सौ बावन में से तीन सौ माइनस करोगे यानी प्लस का फिफ्टी टू। और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये किसके बराबर है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखो वन जीरो फोर जीरो इंक्रीमेंट है किसमें, सेविंग में। एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई बीस। अब हमें क्या कहा गया है, what is the initial expenditure, initial expenditure है कितना यहां पे 500, तो 500 की वैल्यू निकल जाएगी, 500 की वैल्यू 500 इंटू ट्वेंटी, पाँच दूनी दस, दस पे तीन जीरो यानी टेन थाउजेंड। देखो आसानी से हो गया हमारा काम। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो क्या दिया गया, ध्यान से देखना। ए पर्सन से इतना percent of his income, okay, save कर रहा है, बचा रहा है। If the saving increase by 22% and expenditure increase by 10%, what is the percentage of income increase? ध्यान से देखो, इसकी percentage वैल्यू कितनी होती है, वन बाई थ्री।
वन बाई थ्री। अगर थ्री इनकम है तो सेव कितना किया, वन। इनकम थ्री है तो सेविंग कितनी है, वन, तो खर्चा एक्सपेंडिचर कितना होगा, दो। तभी तो इनकम इज इक्वल टू होता है एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग। एक्सपेंडिचर और सेविंग का रेशियो हमें मिल गया। आगे बढ़ते हैं, क्या कहा गया है, सेविंग इंक्रीज हो रहा है बाईस परसेंट से, यानी बाईस परसेंट से इंक्रीज हो रहा है। एक्सपेंडिचर इंक्रीज हो रहा है दस परसेंट से, तो हमें इनकम कितना से इंक्रीज होगा, एक्सपेंडिचर और सेविंग में जो वेटेड एवरेज लगाएंगे इनकम का निकलेगा, वेटेड एवरेज लगा लो ट्वेंटी प्लस इसका मल्टीप्लाई करोगे twenty two divided by two plus one यानी कि थ्री, ये कितना हो गया फोर्टी टू अपॉन थ्री यानी कितना हो गया फोर्टीन परसेंट आ गया, क्योंकि हम percentage में सब कुछ चल रही थी इसलिए फोर्टीन परसेंट आ जाएगा। तो ये भी क्वेश्चन आप आसानी से कर लोगे। चलिए मूव टू द नेक्स्ट। ध्यान से देखो, in an examination B obtained twenty percent more marks than those obtained A. एक एग्जामिनेशन है जिसमें ए जो है बी से दस पर बीस परसेंट ज्यादा, बीस परसेंट होता है वन बाई फाइव, अगर ये पांच है तो ये एक ज्यादा यानी सिक्स है। आगे ए ऑब्टेंड दस percent less those obtained by C. A जो है सी से दस परसेंट लेस है, सी अगर दस परसेंट होता है वन बाई टेन दस, तो ये होगा नाइन। आगे बढ़ते हैं, D obtained twenty percent more than C obtained, C जितना भी रहेगा डी उससे ट्वेंटी परसेंट ज्यादा है, ट्वेंटी परसेंट होता है वन बाई फाइव, पांच से एक ज्यादा है सिक्स। अब तीनों को कंबाइंड करते हैं, तीनों को कंबाइंड करते हैं, ध्यान से देखो यहाँ पे ए सिक्स है, यहाँ पे ए नाइन है, ठीक है। अच्छा उल्टा यहाँ पे लिख दिया हूं, गलती से लिखा हूं। देखो क्वेश्चन में कहा गया बी जो है बीस परसेंट ज्यादा है तो बीस परसेंट होता है वन बाई फाइव, अगर ए पांच है तो बी एक ज्यादा है यानी छः, उल्टा मैंने लिख दिया था, बस यही ध्यान देना था। ए यहाँ पे पांच यूनिट है, बी यहाँ पे सॉरी ए यूनिट यहाँ पे पांच है, यहाँ पे नाइन है। सेम बनाने के लिए नाइन से यहाँ पे मल्टीप्लाई, पांच से यहाँ पे मल्टीप्लाई। तो देखो ध्यान से, नौ पाँच पैंतालीस, नौ छह के चौवन और दस पाँच पचास। अब देखो ध्यान से, ये सी है, सी यहाँ पे है पचास, सी यहाँ पे है पांच, तो यहाँ पे इन पूरे में वन का मल्टीप्लाई करोगे और इस पूरे में दस का मल्टीप्लाई करोगे तो सी कॉमन हो जाएगा पचास पचास, तो ए बी सी डी का रेशियो आ जाएगा कितना, पैंतालीस चौवन पचास और यहाँ पे दस इंटू सिक्स यानी साठ।
अब जो क्वेश्चन कहा जाए, by what percent are marks obtained by D more than obtained by A. A से डी कितना ज्यादा है, देखो यहां से यहां तक 15 ज्यादा है, 15 आउट ऑफ किस पे कंपेयर किया गया था, ए से, यानी 45 percentage में करना है, 100 से मल्टीप्लाई, 1/3 आ रहा है और 1/3 आप percentage में पढ़ चुके हो, कितना होता है 33 सही 1/3%। ये तो स्टैंडर्ड डाटा है, कई बार पूछा गया है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो ध्यान से, ये तो बेसिक क्वेश्चन हो गया भले ही, लेकिन मेंस में पूछा गया, बस यहाँ पे कैलकुलेशन को इंपॉर्टेंस दी गई है। 17 दूनी चौंतीस एक पैंतीस by two, thirty five by two percent मतलब डिवाइड बाई हंड्रेड, ऑफ मतलब मल्टीप्लाई, चार तिया बारह और एक तेरह, तेरह बाई फोर percentage मतलब डिवाइड बाई हंड्रेड, ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई। ये जो दिया गया है इसकी वैल्यू आप जानते हो 1/3 होता है, तो 1/3 ऑफ मतलब मल्टीप्लाई किसका, 7200 का। अब बस यहाँ पे कैलकुलेशन को समझना था, कैलकुलेशन भी आसान होगा, ऐसा थोड़े होगा डिफिकल्ट होगा। देखो चार into three twelve, twelve into two twenty four, twenty four से थ्री टाइम्स में चौबीस तिया बहत्तर होता है, दो जीरो से दो जीरो खत्म हो गया। अब देखो मल्टीप्लाई कर लो, पैंतीस इंटू थ्री एक सौ पाँच होता है, इंटू थर्टीन डिवाइडेड बाई हंड्रेड। अब कैंसिल मत करो, नीचे हंड्रेड है तो डेसिमल देना आसान है, मल्टीप्लाई कर लो। तेरह से पाँच में तेरह पाँच पैंसठ हो गया और तेरह में एक का मल्टीप्लाई करोगे तो थर्टीन आ गया बाई हंड्रेड, यानी कितना हो गया थर्टीन पॉइंट सिक्स फाइव। देखो आसानी से हमने कर लिया। चलो क्वेश्चन पे आते हो। 91% देखो ध्यान से, 91% ऑफ ए मतलब multiply is equal to 39% of B यानी कि इंटू बी। देखो पहले तेरह से काटोगे, तेरह तिया उनतालीस, तेरह से तेरह सेवन सेवन जा, seven A is equal to कितना हो गया थ्री बी, तो ए बाई बी कितना हो गया थ्री बाई सेवन, ये हमारे पास आ गया। अब आगे बढ़ते हैं, B is X percent of A, B equal है किसके, एक्स परसेंट यानी x by hundred of A यानी कि इतना। तो मैं बी बाई ए, ए को इधर लाऊंगा तो क्या होगा x by hundred, B by A by B three by seven, तो B by A seven by three is equal to x by hundred, three x is equal to seven hundred, तो एक्स की वैल्यू सेवन हंड्रेड बाई थ्री, जो भी आपका आंसर हो सेवन हंड्रेड बाई थ्री। मेंस में ही आया हुआ क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट, इसके बाद खत्म हो जाएगा। हाँ चलिए नेक्स्ट देखो ध्यान से, the number of students in a class कितना है 45, आउट ऑफ इतना are boys and rest are girls. ध्यान से देखना, टोटल है 45 स्टूडेंट्स, उसमें से इसका इतना परसेंट वन, ये कितना इसकी फ्रैक्शन वैल्यू होती है वन बाई थ्री, यानी इसका वन थर्ड क्या होगा पंद्रह, पंद्रह क्या हो गए बॉयज हो गए, तो रेस्ट गर्ल्स होंगी, पैंतालीस माइनस पंद्रह यानी तीस गर्ल्स हैं। आगे बढ़ते हैं, average score of girls in science is इतना परसेंट देन बॉयज। इसकी फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है टू बाई थ्री, किससे कंपेयर किया जा रहा है बॉयज से, यानी बॉयज होगा नीचे और इंक्रीज मतलब प्लस, यानी बॉयज और गर्ल्स का रेशियो कितना होगा, ध्यान से देखो, तीन अगर बॉयज हैं तो दो ज्यादा हैं गर्ल्स, यानी इतना। ये क्या है एवरेज उनके बारे में दिया गया है, तो मैं इसका एक वेरिएबल ले लूं, यानी थ्री एक्स बॉयज हैं और फाइव एक्स क्या है एवरेज में गर्ल्स हैं, ये हमें पता चल गया। If the average score of all the students are 78, अगर ओवरऑल एवरेज कितना है 78 है, वेटेड एवरेज लगाओ, मल्टीप्लाई कर लो, पंद्रह तिया पैंतालीस एक्स प्लस तीस पाँचे डेढ़ सौ एक्स, ओवरऑल इन दोनों का सम, यानी वैसे भी देख रहे थे ओवरऑल कितना है 45 स्टूडेंट्स हैं, और इनसे ओवरऑल एवरेज आ गया और एवरेज है कितना 78। बस इसी को सोल्व करना था हमारा। देखो ध्यान से कैसे सोल्व करोगे, इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो गया 195x is equal to 78 into पैंतालीस, पंद्रह से काटो, पंद्रह इकाई पंद्रह, पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह से थ्री टाइम्स में तेरह छाके अठहत्तर, यानी x की वैल्यू कितनी आ गई सिक्स इंटू थ्री, यानी x की वैल्यू एटीन आ गया। अब देखो ध्यान से जो कहा जाएगा, average score of girls, average score of girls, average score हमारा क्या था ये वाला था, बॉयज का थ्री एक्स और गर्ल्स का फाइव एक्स, फाइव एक्स निकालना है, एक्स की वैल्यू एटीन है तो फाइव एक्स की value five into eighteen that means ninety girls की बात, यानी एवरेज स्कोर गर्ल्स की कितनी थी नाइन्टी थी। तो अच्छा क्वेश्चन था ये भी, आपने वेटेड एवरेज लगाया और आसानी से क्वेश्चन बन गया। तो इस तरह से हमारा क्या हुआ, percentage टॉपिक जो है फिनिश होता है। नेक्स्ट टॉपिक के लिए मैं आपको को आज शाम में वीडियो बनाऊंगा, उसमें आपको कमेंट्स करके बताना है कि नेक्स्ट टॉपिक कौन सा स्टार्ट किया जाए। मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट्स जिस पे कमेंट्स करेंगे वो टॉपिक हम स्टार्ट करेंगे। वीडियो सेशन पसंद आता है वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट्स में आप रिप्लाई करो कि इस सेशन से आपको हेल्प मिला या नहीं, और शेयर कर दो अदर टेलीग्राम ग्रुप में या व्हाट्सएप ग्रुप में, ताकि मेरा भी चैनल ग्रोथ हो जाए और आपकी भी कोई भी वीडियो टाइमली मिलता रहे। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले। और कहीं पे भी कोई दिक्कत आती है तो आप क्या करो, यूट्यूब पे सर्च कर लो। ये यूट्यूब पे आप सर्च करते हो ना, यूट्यूब खोलो, सर्च कर लो Sudhir Sir Official, तो आप मेरे चैनल पे डायरेक्टली पहुंच जाओगे, आपको इधर उधर भटकना नहीं पड़ेगा। और पीडीएफ क्वेश्चंस ऑलरेडी मैं प्रोवाइड कर चुका हूं। percentage तीन सीट में कंप्लीट हुआ, सीट वन, सीट टू और सीट थ्री, तीनों की तीनों पीडीएफ बाइलिंगुअल है जो मैंने आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दिया है। टेलीग्राम चैनल कैसे ज्वाइन करोगे, इस वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हो। चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में। उससे पहले आपको एक शाम में वीडियो बनाई जाएगी, उस पर आपको तीन चार टॉपिक मैं दूंगा, उसमें से आपको सजेस्ट करना है कि कौन सा टॉपिक आपको पढ़ना है नेक्स्ट। Thank you, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you.